Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Group d Employee का Salary स्ट्रक्चर। जैसा कि आपको पता है कि 2022 स्टार्ट हो चुका है और आपका Exam 2022 में होने के बाद पूरी उम्मीद है कि 2022 के लास्ट तक जो है आपको Joining भी मिलेगी। तो Joining के टाइम पर क्या Salary रहेगी Group d Employee की, हालांकि मैंने इस टॉपिक पर पहले बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, आपको ओरिजिनल Salary स्लिप भी दिखाई है, लेकिन यहाँ पर आपका जो डीए है उसमें भी कुछ इंक्रीमेंट हुआ है। तो अभी यहाँ पर जो डीए में इंक्रीमेंट हुआ है उसके बाद Salary कितनी बन रही है, और जब 2022 के लास्ट में अगर आप ज्वाइन करते हैं तो उस टाइम पर स्टार्टिंग Salary क्या रहेगी Group d Employee की, उसकी कंप्लीट कैलकुलेशन एक शॉर्ट टाइम में मैं आपको बताऊंगा, यानी कि छोटे से वीडियो में मैं आपको एक पूरा ओवरव्यू दूंगा कि लगभग कितनी Salary आपको मिलेगी। थोड़ा सा इससे क्या होता है, स्टूडेंट मोटिवेट भी होते हैं और थोड़ा सा आपको जानकारी भी रहेगी कि आपको Group d में ज्वाइन करने के बाद क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलती है, कितने तरह के अलाउंसेस मिलते हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों का ये मिथ है कि जो Group d Employee की जो जॉब है, मतलब ये वाली जो Group d की पोस्ट है, इसमें Salary अच्छी नहीं होती है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, Salary बहुत अच्छी होती है। वीडियो देखने के बाद आपको खुद ही पता चल जाएगा। तो वीडियो में बने रहिए लास्ट तक, लेकिन उससे पहले चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले टेस्ट बुक के एक ऑफर के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं। यहां पर टेस्ट बुक का एक ऑफर चल रहा है जो आज 11 तारीख को रात 12 बजे तक वैलिड है। इसमें अगर आप इनका 399 वाला पास परचेज करते हैं तो सबसे पहले तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जब आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपको जो है परचेज करते टाइम EG10 code का यूज़ करके फिफ्टी नाइन रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पर जो इनका एट्थ एनिवर्सरी सेल चल रहा है, इसमें आपको बारह महीने यानी कि एक साल का जो पास है उसमें दो महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी भी मिल जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। इनके पास 440 से ज़्यादा एग्जाम्स के लिए इकतीस हज़ार से ज़्यादा mock test अवेलेबल हैं। साथ ही यहाँ पर आप लोग जो है इनके ऑफर्स का लाभ भी ले सकते हैं। टाइम टू टाइम इनके ऑफर्स आते रहते हैं, तो अभी जाकर आप इसको चेकआउट करें। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, देखिए जो अभी हाल में डीए है वो इकतीस परसेंट चल रहा है। ये वाला आप आर्टिकल देखिए, अक्टूबर 2021, the union cabinet had hiked DA and DR for central government employees and pensioners by three percent points to thirty one percent. यानी कि अभी जो आपका डी है वो इकतीस परसेंट चल रहा है। जिन लोगों को नहीं पता है उनको मैं बता दूं, साल में दो बार आपके डीए में इंक्रीमेंट होता है। तो अभी जो हाल फिलहाल का डीए है वो इकतीस परसेंट का रेट है। तो इकतीस परसेंट के रेट के हिसाब से मैं पहले आपको बताऊंगा कि अभी Salary क्या बन रही है, और जब आप जो है दो हज़ार बाईस में दिसंबर तक अगर आप ज्वाइन करते हैं तो उस टाइम तक डीए जो है वो कितना बढ़ेगा और उसके अकॉर्डिंग आपकी Salary कितनी बढ़ेगी। सबसे पहले आपको यहाँ पर थोड़ी सी बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। जो आपका Group d की जॉब है उसमें बेसिक पे अट्ठारह हज़ार रुपये रहता है। चाहे आप किसी भी पोस्ट पर ज्वाइन करते हैं आपको बेसिक पे अट्ठारह हज़ार ही मिलता है। जैसे कि मैंने आपको बताया डीए अभी इकतीस परसेंट चल रहा है तो अट्ठारह हज़ार का इकतीस परसेंट बनता है पचपन सौ अस्सी रुपये। ये भी सभी पोस्ट के लिए बिल्कुल सेम ही रहता है। अब उसके बाद यहाँ पर देखिए, अगर आप इनका क्वार्टर नहीं लेते हैं, यानी कि Railway का क्वार्टर अगर आप नहीं लेते हैं तो उसके लिए आपको एचआरए मिलता है। अगर आप क्वार्टर ले लेते हैं तो ये आपको एचआरए नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप क्वार्टर नहीं लेते हैं, आप रूम लेकर रहते हैं या अपने किसी रिलेटिव के यहाँ रहते हैं तो आपका एचआरए मिलता है। एचआरए बेसिकली तीन कैटेगरी में मिलता है। यहाँ पर देखिए चौवन सौ रुपये मिलता है अगर आप एक्स क्लास सिटी में ज्वाइन करते हैं। ये X class, Y class, Z class city क्या होती है मैं आपको किसी सेपरेट वीडियो में बताऊंगा डिटेल में। फिलहाल आप समझ लीजिए जितनी भी आपकी बड़ी बड़ी सिटीज़ होती हैं, दिल्ली हो गया, हैदराबाद हो गया, तो बड़ी बड़ी जो मेट्रो सिटीज़ है जनरली वो आपकी एक्स क्लास सिटीज़ में आती है, बाकी आपकी वाई और जेड क्लास में आती है। तो अगर आपकी पोस्टिंग एक्स क्लास में होती है तो चौवन सौ आपको एचआरए मिलेगा। अगर आपकी Joining जो है वो वाई क्लास सिटी में होती है तो छत्तीस सौ मिलेगा, और अगर जेड क्लास सिटी में आपकी Joining होती है तो एच आर ए आपको अट्ठारह सौ रुपये मिलता है। उसके बाद टी पी टी ए मिलता है, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस, आने जाने के लिए Railway आपको अलाउंस देता है, आने जाने के लिए आपको खर्चा देता है। ये भी दो कैटेगरी में मिलता है। अगर आप एक्स क्लास सिटी में ज्वाइन करते हैं तो तेरह सौ पचास प्लस उस पर जो आपका डी ए चल रहा है जैसे इकतीस परसेंट वो लग जाएगा। अगर आप वाई क्लास और जेड क्लास सिटी में है तो नौ सौ प्लस डी ए, यानी कि नौ सौ के ऊपर आपका इकतीस परसेंट डी ए। ठीक है, बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ। इसके अलावा जो Railway Group-D में अगर आप ज्वाइन करेंगे तो क्या क्या मिल सकता है आपको, टी आपको मिलेगा, यानी कि ट्रैवलिंग अलाउंस मिलेगा। देखिए जो आपकी Railway की काफ़ी सारी पोस्टर्स में को ट्रैवल करना पड़ता है, यानी कि आपको जो है अपने स्टेशन से छः किलोमीटर आठ किलोमीटर दूर जाना होता है, तो उसके लिए आपको पाँच सौ रुपये पर डे के हिसाब से ट्रैवलिंग अलाउंस मिलता है। उसके अलावा एन एच यानी कि नेशनल हॉलीडे अलाउंस भी मिलता है तीन सौ चौरासी रुपये पर डे। मान लीजिए किसी नेशनल हॉलीडे पर भी आप ड्यूटी जा रहे हैं तो उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पैसे दिए जाते हैं। उसके अलावा जो रिस्क अलाउंस है वो सिर्फ ट्रैकमैन को मिलता है, यानी कि जो ट्रैक मेंटेनर की पोस्ट होती है उसमें सत्ताईस सौ रुपये रिस्क अलाउंस के रूप में मिलते हैं, क्योंकि उनको जो है पटरियों पर काम करना होता है। उसके अलावा यहाँ पर जो ड्रेस अलाउंस है ये सभी को मिलता है, पाँच हज़ार रुपये एक बार साल में आपको मिलेंगे ड्रेस अलाउंस के रूप में, और ये सभी पोस्ट को दिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें समझने के बाद देखिए मैं आपको बता देता हूँ फिलहाल में जो आपकी Salary बन रही है, यानी कि फिलहाल जो एम्प्लॉयज़ हैं उनकी Salary कितनी लगभग बन रही होगी। एक एवरेज मैं आपको दूंगा, इसमें थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि कुछ पोस्ट ऐसी होती हैं जिनमें ट्रैवलिंग अलाउंस बहुत ज़्यादा बन जाता है और जो है पंद्रह पंद्रह हज़ार तक भी ट्रैवलिंग अलाउंस बन जाता है। कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिनमें नाइट ड्यूटी अलाउंस बहुत अच्छा बन जाता है। तो ये थोड़ा सा एक एवरेज मैं आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल एग्जैक्ट ये नहीं है। अगर फिलहाल की बात करें तो बेसिक पे अट्ठारह हज़ार रुपये है, डी ए पचपन सौ अस्सी रुपये है। मान लेते हैं कोई एक्स क्लास सिटी में जॉब कर रहा है तो चौवन सौ रुपये उसको एच आर ए मिलेगा अगर उसने क्वार्टर नहीं लिया हुआ है। टी पी टी यहाँ पर सत्रह सौ अड़सठ रुपये बनता है, जैसा मैंने आपको बताया एक्स क्लास सिटी के अकॉर्डिंग। मैं यहाँ पर थोड़ा सा मैक्सिमम लेकर चल रहा हूँ, मतलब कि जो एक्स क्लास सिटी है उसके अकॉर्डिंग मैं चल रहा हूँ। अगर आप इसमें वाई क्लास और जेड क्लास निकालना चाहेंगे तो आप जो है यहाँ पर ये छत्तीस सौ रख लेंगे और यहाँ पर ये नीचे वाला रख लेंगे, तो आपको जो है पता लग जाएगा, ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, थोड़ा सा ही तीन चार हज़ार रुपये का डिफरेंस आता है। टीए की बात करें तो लगभग एक हज़ार रुपये बहुत ही मिनिमम मैंने यहाँ पर लिया है। वैसे मैं आपको बता दूँ कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिसमें जो है बारह पंद्रह हज़ार रुपये भी आपका ट्रैवलिंग अलाउंस बन जाता है। तो यहाँ पर मैंने हज़ार रुपये लिया है। एन एच यानी कि नेशनल हॉलीडे अलाउंस मैंने दो दिन का लिया है सिर्फ सात सौ अड़सठ रुपये, और एन डी यानी कि नाइट ड्यूटी अलाउंस मैंने सिर्फ एक हज़ार रुपये लिया है, जबकि इससे ज़्यादा ही बनता है और काफ़ी ज़्यादा बनता है। तो फिलहाल की अगर बात करते हैं कि एवरेज Salary की, तो तैंतीस हज़ार पाँच सौ छप्पन रुपये की एवरेज Salary यहाँ पर बनती है, चाहे आप किसी भी पोस्ट में है। बाकी कुछ पोस्ट में जैसे आपका रिस्क अलाउंस रहता है वो मैंने यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया है, जैसे ट्रैकमैन में रिस्क अलाउंस रहता है। तो एक एवरेज मैं आपको दे रहा हूँ, अभी फिलहाल की Salary लगभग आप कह सकते हैं कि थर्टी थाउजेंड प्लस आपकी Salary आसानी से बन रही है। अब यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आप 2022 के लास्ट तक ज्वाइन करते हैं तो उस टाइम तक जो आपका डी है अभी जैसे इकतीस परसेंट है, तो देखिए साल में जैसे दो बार डी बढ़ता है, तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसको बढ़ाया है और सैंतीस परसेंट तक मैं मान के चल रहा हूँ, क्योंकि लगभग इतना ही यहाँ पर दो परसेंट तीन परसेंट का इंक्रीमेंट छः महीने में हो जाता है, तो लगभग सैंतीस परसेंट तक आपका डी चला जाएगा। अब उस टाइम पर आपकी Salary कितनी बनेगी मैं आपको दिखा देता हूँ। बेसिक पे आपका अट्ठारह हज़ार ही रहेगा, सैंतीस परसेंट डी के अकॉर्डिंग आपको छः हज़ार छः सौ साठ रुपये मिलेंगे, जो सभी को बिल्कुल सेम मिलते हैं। एच आर ए मैंने सेम लिया है चौवन सौ रुपये। अब ये एच आर ए और जो आपका ट्रैवलिंग अलाउंस है, अगर आप कहेंगे तो मैं डिटेल में वीडियो बना के आपको बताऊंगा कि कितने किलोमीटर जाने पर कितना आपको ट्रैवलिंग अलाउंस मिलता है और जो आपका एच आर ए है वो किस तरह से कैलकुलेट होता है। ये सारी चीज़ें मैं बारीकी में आपको बता भी दूंगा। आपका जो क्वार्टर होता है उसका साइज क्या होता है, अगर आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो मैं सेपरेट वीडियो सभी के बना दूंगा। यहाँ पर देखते हैं टीपीटी यहाँ पर अट्ठारह सौ पचास हो जाएगा, क्योंकि डीए भी सैंतीस परसेंट हो गया है, तो यहाँ पर जो है तेरह सौ पचास और उस पर सैंतीस परसेंट का डीए, तो अट्ठारह सौ पचास रुपये आपका लगभग ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस आपको मिलेगा। उसके बाद ट्रैवलिंग अलाउंस यहाँ पर भी मैंने वन थाउजेंड लिया, लेकिन मैं फिर से बता दूं ये बहुत ज़्यादा भी हो जाता है। एनएचए मैंने यहाँ पर फिर से दो दिन का लिया है, यानी कि नेशनल हॉलीडे अलाउंस मैंने सात सौ अड़सठ रुपये दो दिन का लिया है। उसके बाद एनडीए यानी कि नाइट ड्यूटी अलाउंस में मैंने फिर से वन थाउजेंड रुपीज़ लिए हैं। अब देखिए ड्रेस अलाउंस तो सभी को मिलेगा, यानी कि जब आप ज्वाइन करेंगे लगभग सभी पोस्ट वालों को स्टार्टिंग में पाँच हज़ार रुपये तो सभी को मिलेंगे, तो ये मैंने यहाँ पर ऐड कर दिए हैं। तो देखिए जब आप ज्वाइन करेंगे लगभग दिसंबर में, और ट्रेनिंग का जो पीरियड होता है किसी का बीस दिन का होता है, किसी का एक महीने का होता है, उसके बाद जो आपको Salary मिलेगी जिसमें सारे अलाउंसेज आपको मिलेंगे लगभग उनतालीस हज़ार रुपये कह सकते हैं कि आसानी से आपको Salary मिल जाएगी। हालांकि इसमें कुछ डिडक्शन भी होते हैं, दो हज़ार से तीन हज़ार के बीच के डिडक्शन होते हैं, तो डिडक्शन के बाद भी देखिए पैंतीस हज़ार प्लस Salary आपको बिल्कुल ज्वाइन करते ही मिलेगी। यहाँ पर जो लोग ये बोलते हैं कि Group d में Salary अच्छी नहीं है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, बहुत ही अच्छी Salary आपको मिलती है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद आप थोड़ा सा मोटिवेट भी रहेंगे, और अगर आप इसमें से किसी भी टॉपिक पर डिटेल्ड वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसके अलावा भी अगर आपका कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो आप मेरे टेलीग्राम में ज्वाइन हो सकते हैं, मैंने लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।